हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ फ्रेंड आप सभी का मेरी रसोई में। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं शेयर करने वाली हूँ फ्रेंड bharwa masala baingan की सब्ज़ी, जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है फ्रेंड। baingan में मसाला डालकर बनाया जाता है फ्रेंड। तो चलिए बनाते हैं, video आप पूरा देखिएगा फ्रेंड। तो यहाँ पे मैं बहुत सारा baingan ली हूँ, इसे चाकू से अच्छे से काट दी हूँ। तो इसी में हमें मसाला डालना है फ्रेंड। तो चलिए इसके लिए हम लोग मसाला तैयार कर लेते हैं। तो बस फ्रेंड मैं यहाँ पे एक चम्मच सौंफ ली हूँ और सौंफ लेने के बाद इसमें डाल दूँगी एक चम्मच काली मिर्च पाउडर और काली मिर्च पाउडर डालने के बाद दो चम्मच डाल दूँगी फ्रेंड मैं इसमें खड़ी धनिया और खड़ी धनिया डालने के बाद एक चम्मच डाल दूँगी फ्रेंड मैं इसमें अजवाइन। तो बस फ्रेंड अजवाइन डालने के बाद एक चम्मच डाल दीजिएगा इसमें जीरा और जीरा डालने के बाद फ्रेंड मैं इसमें डाल दूँगी एक दो लाल मिर्चें। तो ध्यान दीजिएगा, ज़्यादा बिल्कुल भी मत डालिएगा वरना ये तीखा हो जाएगा। तो बस फ्रेंड इसमें डाल दूँगी एक चम्मच नमक, स्वाद अनुसार डालिएगा और एक चम्मच डाल रही हूँ फ्रेंड मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद एक चम्मच डाल दूँगी फ्रेंड मैं इसमें garam masala और garam masala डालने के बाद एक चम्मच डाल दूँगी फ्रेंड मैं इसमें हल्दी पाउडर और हल्दी पाउडर डालने के बाद दो चम्मच डाल दूँगी फ्रेंड इसमें धनिया पाउडर। तो बस फ्रेंड सारे मसाले को डालने के बाद केंडा जाल में अच्छे से एक पेस्ट तैयार कर लीजिएगा। तो बस फ्रेंड ये सारे मसाले को मैं इसमें अच्छे से डाल दी हूँ और डालने के बाद एक पेस्ट तैयार कर ली हूँ। ये देखिए फ्रेंड इसी तरह से आपको मसाला तैयार करना है, baingan में डालने के लिए है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है फ्रेंड मसाला डालकर बनाने से। तो यहाँ पे ली हूँ फ्रेंड मैं लहसुन की कलियाँ और दो ली हूँ फ्रेंड मैं प्याज मीडियम साइज़ की, इसे भी मैं काट कर एक पेस्ट तैयार कर लूँगी। और दो टमाटर ली हूँ फ्रेंड, इसे भी मैं मीडियम साइज़ की काट ली हूँ, इसे भी मैं एक पेस्ट तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड baingan अच्छे से तैयार है। तो चलिए इसमें हम लोग मसाला डाल लेते हैं। तो बस फ्रेंड ये सारे मसाले को बिल्कुल भी मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा सा इसमें मसाला डालिएगा और दो चम्मच आप बचा कर रखिएगा। तो बस फ्रेंड दो चम्मच आप मसाला बचाइएगा, video आप पूरा देखिएगा, आगे मैं आपको बताती हूँ आपको दो चम्मच मसाले को क्या करना है। तो बस फ्रेंड ये डाल दी हूँ मैं अच्छे से मसाले को। ये देखिए baingan में तो तैयार है फ्रेंड मसाला baingan में, ये देखिए। तो चलिए फ्रेंड यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं कढ़ाई और कढ़ाई में डाल देते हैं दो चम्मच सरसों का ऑयल। बस फ्रेंड सरसों का ऑयल डालने के बाद इसे ऑयल को अच्छे से आप गर्म कर लीजिएगा। गरम करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है फ्रेंड ऑयल को। तो ऑयल को मैं अच्छे से गर्म कर दी हूँ और करने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी baingan को। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड baingan को आपको धीरे धीरे कर कर डालते जाना है क्योंकि फ्रेंड इसमें मैं मसाला डालें इसीलिए। तो बस फ्रेंड आराम से मैं इसमें सारे मसाले को डाल, baingan को डालते जाऊंगी फ्रेंड। इसमें मसाला डाला इसीलिए आप इसे आराम से डालते जाइएगा। तो बस फ्रेंड ये सारे baingan को मैं इसमें अच्छे से डाल दूंगी और डालने के बाद पाँच मिनट के लिए मैं इसे ढककर रख दूंगी। और ढककर रखने के बाद पाँच मिनट के बाद ये देखिए फ्रेंड ये हल्का सा अच्छे से पक चुका है। तो बस फ्रेंड इसे मैं अच्छे से चला दूंगी फ्रेंड। इसे आप अच्छे से धीरे धीरे चलाते जाइएगा फ्रेंड। इसे आपको हल्का सा अच्छे से इसे पका लीजिएगा फ्रेंड। तो बस फ्रेंड इसे 10-15 मिनट तक मैं इसे अच्छे से पका दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड baingan को अच्छे से मैं पका दी हूँ फ्रेंड। तो मसाला भी ये अच्छे से सेट हो चुका है। तो बस फ्रेंड इसे मैं निकाल दूँगी। तो बस फ्रेंड ये अच्छे से ये पक चुका है। इसे मैं निकालने के बाद फ्रेंड मैं यहाँ पे ले लूँगी फ्रेंड और कढ़ाई, और कढ़ाई में डाल दूँगी फ्रेंड मैं चार बड़े चम्मच सरसों का ऑयल। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड, बड़ा वाला चम्मच लीजिएगा जिसे हम डेली खाना खाते हैं, वही वाला चम्मच से आप इसमें ऑयल डालिएगा और ऑयल को आप अच्छे से गर्म कर लीजिएगा। और एक चम्मच डालिएगा फ्रेंड इसमें जीरा, और जीरा डालने के बाद फ्रेंड इसमें डाल दीजिएगा पेस्ट प्याज का और लहसुन का। तो बस फ्रेंड पेस्ट को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा फ्रेंड। तो बस फ्रेंड इसे आप अच्छे से मिक्स करते जाइएगा और इसे आप पाँच मिनट के लिए ढक कर रख दीजिएगा फ्रेंड, क्योंकि ढक कर रखना है फ्रेंड, इसे हमें अच्छे से पकाना है इसीलिए। तो बस फ्रेंड इसे निकाल दीजिएगा। ये देखिए ये अच्छे से पक चुका है फ्रेंड प्याज का पेस्ट है। बस फ्रेंड ये प्याज का पेस्ट अच्छे से पक चुका है। फिर इसके बाद आप डालिएगा एक कप टमाटर का पेस्ट है जो मैं आपको बताई हूँ। बस फ्रेंड ये जो पेस्ट है इसे भी मैं डाल दूँगी और डालने के बाद मैं इसे भी अच्छे से पका दूँगी। तो बस फ्रेंड इसे भी आप अच्छे से पका लीजिएगा। तो इसे भी आपको पाँच मिनट तक अच्छे से पकाना है फ्रेंड। तो बस फ्रेंड मैं इसे अच्छे से पका दूँगी पाँच मिनट तक। तो पकाने के बाद फिर मैं जो आपको बताई थी मसाला, उसी को आपको दो चम्मच इसमें मसाला डाल दीजिएगा फ्रेंड, baingan मसाला जो मैं मसाला तैयार की हूँ। बस फ्रेंड वही मसाला को आप दो चम्मच इसमें डाल दीजिएगा। और दो चम्मच डालने के बाद फ्रेंड एक चम्मच डालिएगा लाल मिर्चा पाउडर। तो बस फ्रेंड अगर आप तीखा कम खाते हो तो अपने हिसाब से डालिएगा फ्रेंड। तो यहाँ पे डाल रही हूँ फ्रेंड मैं एक चम्मच नमक स्वाद अनुसार डालिएगा। बस फ्रेंड इतना ही मसाला हमें डालना है फ्रेंड, ज़्यादा मसाला बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो बस फ्रेंड इसे डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी फ्रेंड। इसे आपको अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड। तो बस फ्रेंड ये देखिए मसाला अच्छे से तैयार है। तो एक कप मैं इसमें और पानी डाल देती हूँ फ्रेंड, और पानी डालने के बाद इसे मैं और अच्छे से पका दूँगी फ्रेंड, क्योंकि फ्रेंड मैं इसमें हल्का सा और मसाला डाली हूँ इसीलिए और अच्छे से पक जाएगा। तो बस फ्रेंड ये अच्छे से पक चुका है। इसमें आप डाल दीजिएगा सारे baingan को। सारे baingan को डालने के बाद इसे आप अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा फ्रेंड। इसे अच्छे से अलट पलट के मस्त इसे चलाइएगा, क्योंकि फ्रेंड इसमें भी मसाला अच्छे से सेट हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, इसे भी आप अच्छे से इसमें मसाले को डाल दीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड मैं इसे अच्छे से अलट पलट के अच्छे से मसाले को मिक्स कर दी हूँ।
तो इतने ही में नहीं होगा फ्रेंड, ये हल्का सा कच्चा रहेगा। तो इसमें मैं दो कप और पानी डाल दूँगी और दो कप और पानी डालने के बाद अच्छे से इसे मैं और अच्छे से मिक्स कर दूँगी फ्रेंड। और मिक्स करने के बाद इसे मैं और अच्छे से पका दूँगी। तो बस फ्रेंड, दो कप पानी डालने के बाद इसमें मैं ताज़ी वाली मस्त हरी धनिया डाल दूँगी और इसे ढक कर आधे घंटे के लिए मैं अच्छे से पका दूँगी। तो बस फ्रेंड, ये देखिए फ्रेंड, बनकर तैयार है bharwa masalabaingan की सब्ज़ी, जो बहुत ही ज़्यादा tasty बना है फ्रेंड। मैं इसको आपको पास से दिखाती हूँ कितना ज़्यादा अच्छा बना है। तो ये देखिए फ्रेंड, तैयार है स्वादिष्ट bharwabaingan की सब्जी, जो बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। तो कैसा लगा फ्रेंड आपको video? अच्छा, उम्मीद करती हूँ फ्रेंड आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो फ्रेंड तो बनाकर देखिएगा, प्लीज़ मुझे बताइएगा कैसा लगा। अच्छा लगा फ्रेंड मेरी video तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जो भी नया मेरे चैनल में तो प्लीज़ बेल आइकन बटन दबाइएगा और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए।